नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल मिश्रा और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल my पाठशाला में और Pathshala Railway Exams में। उम्मीद करता हूं आप सभी बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे और अच्छे तरीके से पढ़ाई कर रहे होंगे। फिलहाल आज तारीख है 24 july और आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स आपके सामने आ गए हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि इंडिया इंडिया समिट सम्मेलन की थीम क्या रही। तो इंडिया इंडिया समिट क्या था और इसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी अभी हाल ही में संबोधित किया था, तो उसकी थीम के बारे में जरूर चर्चा करेंगे, लेकिन उससे एक बड़ी गुड न्यूज आपके सामने है और वो है काकरापार परमाणु बिजली संयंत्र ने तीसरे रिएक्टर की शुरुआत हो गई है। यहां पर 4 रिएक्टर बनाए जाने थे, जिसमें से 2 ऑलरेडी काम कर रहे थे, तीसरा रिएक्टर फिर चालू हो गया है जिसे काकरापार यानी कि कैप 3 कहा गया है। किसी भी देश को अगर आगे जाना है तो आज की डेट में दो चीजों पर काम करना बहुत ज्यादा जरूरी है, एक अंतरिक्ष स्टेशन, एक अंतरिक्ष में टेक्नोलॉजी और एक दूसरा परमाणु ऊर्जा। जो देश परमाणु ऊर्जा और अंतरिक्ष के क्षेत्र में पिछड़ जाएंगे वो आगे कभी भी विकसित देशों को नहीं पकड़ पाएंगे। इसी क्रम में भारत जो है वो बड़ी तेजी से अपनी एनर्जी, अपनी ऊर्जा और अपनी टेक्नोलॉजी को परमाणु ऊर्जा में लगाता चला जा रहा है। भारत में परमाणु ऊर्जा की देखरेख करने के लिए परमाणु ऊर्जा आयोग होता है, लेकिन परमाणु ऊर्जा आयोग का सारा कार्यभार प्रधानमंत्री के पास होता है। तो अब चलते हैं काकरापार। काकरापार गुजरात में जगह है। ये गुजरात के सूरत में ताप्ती नदी के किनारे स्थित है। काकरापार एटॉमिक पावर स्टेशन। इस प्लांट का विकास और operation nuclear power corporation of India द्वारा लिमिटेड द्वारा किया जा रहा है। फिलहाल इसकी जो शुरुआत है वो 22 july को हो गई है। इस ऊर्जा संयंत्र के इस रिएक्टर की क्षमता 700 मेगावाट है। ये अपने आप में एक बड़ी क्षमता है और यह गुजरात में स्थित है। घरेलू डिजाइन पर आधारित इस रिएक्टर का निर्माण मेक इन इंडिया पहल के तहत किया गया है और यह देश का अब तक का सबसे बड़ा रिएक्टर है जो ऑपरेशनल हो गया है, यानी कि जो अभी कार्य कर रहा है। आगे की स्लाइड में मैं आपको बताऊंगा कि देश के बड़े-बड़े रिएक्टर कहां पर हैं और देश में कहां-कहां पर एटॉमिक ऊर्जा उपलब्ध है। कैप 3 मार्क 4 टाइप कैटेगरी का एक उपकरण है जो pressurised heavy water reactors design का बेहतरीन नमूना है। हैवी वाटर का प्रयोग आप सभी ने पढ़ा होगा बचपन में, नाभिकीय खंडन, नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन अभिक्रिया, nuclear fission and nuclear fusion. ऐसे में जो इलेक्ट्रॉन या न्यूट्रॉन मुक्त होते हैं और उनकी वजह से काफी ज्यादा मात्रा में ऊर्जा निकलती है जिसे ऊष्मा होती है, और इन न्यूट्रॉन को नियंत्रित करने के लिए मंदक के रूप में भारी जल का प्रयोग किया जाता है जिसे डी टू ओ कहा जाता है, ड्यूटेरियम ऑक्साइड। जबकि जो नॉर्मल जल होता है यानी सामान्य पानी होता है उसका सूत्र एच टू ओ होता है।
फिलहाल अप्रैल 2019 में World Association of Nuclear Operations ने कैप थ्री की प्री स्टार्टअप रिव्यू शुरू किया था और अब इसे पूरा क्लियरेंस मिलने के बाद, क्योंकि कहीं पर भी जब नाभिकीय रिएक्टर बनाया जाता है तो उसके लिए सुरक्षा संबंधी जिम्मेदारियों की बहुत ज्यादा आवश्यकता होती है, वरना किसी भी समय एक बड़ी दुर्घटना रूप ले सकती है। कैप थ्री की यह उपलब्धि काफी बड़ी मानी जा रही है क्योंकि इसके परिचालन के आने के बाद भारत उन देशों की कतार में खड़ा हो गया है जिनके पास न्यूक्लियर पावर टेक्निक है जो परमाणु से यानी कि एटम से बिजली बना सकते हैं। अभी तक हमारे पास वैसे तो यूरेनियम का इसमें प्रयोग किया जा रहा है, इसके बारे में और विशेषताएं यहां पर हैं। ये जो काकरापार कैप थ्री जो है, ये तीन स्तर का न्यूक्लियर प्रोग्राम विकास किया गया है। इसमें क्लोज फ्यूल साइकिल का प्रयोग किया जाता है। क्लोज फ्यूल, फ्यूल साइकिल क्या होती है? इसमें तीन चरण का परमाणु कार्यक्रम होता है। इसमें जहां पर पहले चरण में इस्तेमाल हुए ईंधन को फिर से प्रोसेस करके अगले चरण के लिए ईंधन बनाया जा सकता है। इस प्लांट में 220 MWE, MWE का मतलब हुआ मेगावाट इलेक्ट्रिक। मेगावाट इलेक्ट्रिक जो है ये एक यूनिट है जो इलेक्ट्रिकल पावर इंडस्ट्री में काफी यूज होती है, जो बिजली उद्योग में काफी ज्यादा प्रयोग की जाती है। इसका मतलब होता है 1 million watts of electrical capacity. Megawatt hour ये 1000 किलोवाट आवर और 1 मिलियन वाट्स आवर होता है। तो ये बिजली नापने की यूनिट होती है और मेगावाट इलेक्ट्रिकल को यानी कि बिजली की शक्ति, इलेक्ट्रिकल पावर नापने की यूनिट कहा जाता है। तो इस प्लांट में ऑलरेडी दो स्टेशन के ए पी एस वन और के ए पी एस टू है, जिनकी क्षमता 220 एम डब्ल्यू ई। पहले प्लांट की शुरुआत 1993 में की गई थी, जबकि दूसरे प्लांट की शुरुआत 1995 में हुई थी और तीसरे प्लांट की शुरुआत जून 2010 में हुई थी, जो अब जाकर कंप्लीट हुआ है और जिसने अब काम करना शुरू कर दिया है। 700 M W V cap three reactor इस न्यूक्लियर पावर स्टेशन का तीसरा फेज है। ये एक हैवी वाटर रिएक्टर प्लांट है जिसे भारत के सर्वश्रेष्ठ पावर स्टेशन का दर्जा प्राप्त हुआ, यानी कि काकरापार परमाणु संयंत्र जो है उसका कैप थ्री भारत का सर्वश्रेष्ठ पावर स्टेशन है वर्तमान समय में। कैप थ्री रिएक्टर देश के सबसे बड़े हैवी वाटर रिएक्टर में से एक है, या सबसे बड़ा हैवी वाटर रिएक्टर है जिसे स्वदेशी तरीके से बनाया गया है। इसमें प्राकृतिक यूरेनियम को ईंधन के तौर पर डाला जाएगा। इसके अलावा हैवी वाटर को मॉडरेटर यानी कि मंदक के रूप में प्रयोग किया जाएगा। अब तक इससे बड़ा हैवी वाटर रिएक्टर महाराष्ट्र के तारापुर में था, जो कि 540 एमडब्ल्यूवी का है और ये अभी भी काम कर रहा है। 700 एमडब्ल्यूई के देश में चार रिएक्टर बन रहे हैं, एक कैप थ्री, और कैप फोर, ये दोनों ही काकरापार में बनेंगे, जबकि आर ए पी एस और सेवन और एट, आर ए पी एस से मतलब है रावत भाटा, और 700 एम डब्ल्यू ई के कुल 12 रिएक्टर बनने हैं। अभी चार बन रहे हैं, 12 बनने हैं, और ये सारे रिएक्टर तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, राजस्थान और हरियाणा में बनेंगे। भारत सरकार की योजना है कि 2031 तक जो आज हमारा उत्पादन है 6700 मेगावाट इलेक्ट्रिकल, उसको बढ़ाकर 22400 मेगावाट इलेक्ट्रिकल कर दिया जाए और इससे देश को परमाणु ऊर्जा का एक बड़ा स्रोत मिल जाएगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो हमारी जरूरत है बिजली की, वो कहीं ना कहीं सस्ते दामों पर पूरी होने लगेगी। पर इसी क्रम में अगर हमें एनएसजी की सदस्यता और मिल जाए, यानी कि न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप की सदस्यता और मिल जाए, तो जो यूरेनियम हम रूस से हम खरीद रहे हैं, अभी हमारा पूरा यूरेनियम रूस से आता है, तो रूस से, से हमें सस्ता ईंधन उपलब्ध होने लगेगा और देश में एक नया ऊर्जा क्रांति नजर आएगी। देश का सबसे पहला परमाणु संयंत्र तारापुर में खोला गया था महाराष्ट्र में। यहां पर अप्सरा नाम का एक रिएक्टर लगा हुआ है। यह देश का सबसे पुराना रिएक्टर है जो कि 1965 से काम करना शुरू कर रहा है और इसकी कैपेसिटी 150 मेगावाट थी। इसके अलावा अगर हम बात करें तो अभी हमने बात की है काकरापार। काकरापार आपका गुजरात में है। रेड कलर का मतलब यह है कि ये ऑपरेटिंग हो गए हैं, दो अभी ऑपरेटिंग है 220 मेगावाट के और 700 मेगावाट अंडर कंस्ट्रक्शन में था और इसमें से भी एक अब ऑपरेशनल हो गया है। इसके अलावा अगर बात करें तो सबसे बड़ा जो काम होने वाला है वो कुडना, कुडनकुलम तमिलनाडु से हमें देखने को मिलेगा। ये अगली जो हमें गुड न्यूज मिलेगी परमाणु संयंत्र के मामले में वो यहां से मिलेगी। यहां पर दो 1000 मेगावाट वाले डेवलप किए जा रहे हैं, जबकि चार प्रपोज्ड हैं। इसको पूरा ध्यान से देख लीजिएगा। हमारे उत्तर प्रदेश में भी नरौरा में भी एक ऑपरे-, दो ऑपरेटिंग यूनिट है, 220 मेगावाट के ऑपरेटिंग यूनिट है। राजस्थान इस मामले में सबसे आगे है। ओवरऑल कैपेसिटी में तो कम है, लेकिन परमाणु संयंत्र के मामले में देखा जाए तो वहां काफी ज्यादा परमाणु संयंत्र आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा मीठी विरदी, गुजरात में एक जगह है मीठी विरदी, यहां पर भी ये 1000 वाले मेगावाट वाले 6 परमाणु संयंत्र बनाने का काम चल रहा है। ये प्रपोज है, बनेगा यहां पर। तो इस तरीके से आप इसको थोड़ा सा स्टडी और कर लेना। देश क्या क्या चाहता है कि देश में अब तक देखा जाए तो 14 गुना अपनी एनर्जी को इंक्रीज करना चाहता है। 48 नए रिएक्टर, न्यू रिएक्टर बनने वाले हैं। 20 रिएक्टर जो है वो भी वर्तमान समय में ऑपरेटिंग है, यानी कि 20 रिएक्टर अभी वर्तमान समय में काम कर रहे हैं। देश का अब तक का सबसे बड़ा ऑपरेटिंग तारापुर में था, लेकिन अब ये जगह बदल जाएगी और अब ये कारा, काकरापार हो जाएगा, जहां 700 एम डब्ल्यू ई यानी कि मेगावाट इलेक्ट्रिकल का कैप 3 काम करना शुरू कर चुका है। भारत की बात करें तो भारत में पूरा परमाणु ऊर्जा का जो से है वो होमी जहांगीर भाभा को जाता है।
अगली जानकारी डीआरडीओ से। डीआरडीओ ने एक ड्रोन बनाया है भारतीय सेना के लिए और इस ड्रोन का नाम भी भारत रखा है। यह ड्रोन ऊंचाई वाले इलाकों और पहाड़ी क्षेत्रों की निगरानी में अद्भुत क्षमता का प्रदर्शन कर रहा है। भारत चीन तनाव के बीच इस ड्रोन को पूर्वी लद्दाख के पास वास्तविक नियंत्रण रेखा पर निगरानी के लिए रखा जाएगा। यह ड्रोन डीआरडीओ के चंडीगढ़ स्थित प्रयोगशाला में विकसित किया गया है। भारत सीरीज के ड्रोन दुनिया के सबसे चालाक, मुस्तैद, फुर्तीला और हल्के सर्विलांस ड्रोनों में से एक है। यह ड्रोन इस तकरीब तरकीब से बनाया गया है कि यह राडार में पकड़ में नहीं आएगा। ये एक छोटा लेकिन बेहद ताकतवर ड्रोन है जो किसी भी स्थान की निगरानी व करते वक्त बेहद सटीक जानकारी देगा। फिलहाल बात करें डीआरडीओ की तो डीआरडीओ के हेड है वर्तमान समय में जी सतीश रेड्डी। इनको अभी हाल ही में दो बड़े सम्मान प्राप्त हुए थे। एक हुआ था मिसाइल सिस्टम अवार्ड इन्हें दिया गया था एआईईए द्वारा, यानी कि American Institute of Aeronautics and Astronautics द्वारा इनको मिसाइल सिस्टम अवार्ड मिला था जी सतीश रेड्डी डीआरडीओ के हेड। और ये 100 साल में पहले साइंटिस्ट बने हैं जिन्हें रॉयल एरोनॉटिकल सोसाइटी द्वारा यूनाइटेड किंगडम की फेलोशिप प्रदान की गई थी। रक्षा विकास संस्था, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी कि defence research and development organisation DRDO का मुख्यालय नई दिल्ली में है। रक्षा अनुसंधान विकास संगठन भारत की रक्षा से जुड़े अनुसंधान कार्यों के लिए देश की अग्रणी संस्था है और यह रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत काम करती है। उन्नीस सौ अट्ठावन में इसका गठन किया गया था। क्यों बात कर रहे हैं? क्योंकि इन्होंने भारत नाम का एक बेहद अच्छा ड्रोन भारतीय सेना को सौंपा है। भारत और मालदीव के बीच में मेडिकल इमरजेंसी को लेकर अभी हाल ही में एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं। आपको पता है होगा, आपने न्यूज तो आप डेली देख ही रहे हो, आप जानकारी भी डेली मुझसे करंट अफेयर्स में ले रहे हो, तो कोविड 19 के दौरान भारत ने मालदीव की बहुत ज्यादा मदद की है। कई सारी वैक्सीन वहां पर पहुंचाई, कई सारा कई सारा राहत सामग्री वहां पर पहुंचाई। तो भारत और मालदीव ने राजधानी माले में एक आपातकालीन चिकित्सा सेवाओं के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, क्योंकि मालदीव एक छोटा सा देश है और वहां पर कोविड 19 जैसी महामारी से लड़ने के लिए पर्याप्त सुविधाएं मौजूद नहीं है, जिसके लिए भारत अपने इस समुद्री पड़ोसी देश को 2 करोड़ अमेरिकी डॉलर की सहायता देने वाला है। आपातकालीन चिकित्सा सेवा इकाई से आपात स्थिति में बेहतर देखभाल मिलेगी और उन्होंने ये भी कहा कि इससे विशेष तौर पर गंभीर संकट के समय सुविधाओं और आपदा प्रबंधन की इकाइयों के बीच में सहयोग बढ़ेगा। मालदीव से एक जुड़ी हुई न्यूज अभी कुछ दिन पहले मैंने आपको बताई थी कि श्रीलंका और मालदीव अभी हाल ही में ये पहले दो ऐसे कंट्री बने हैं साउथ ईस्ट एशिया के, दक्षिण पूर्व एशिया के, जिन्होंने अपने आप को रूबेला और मीजल यानी कि खसरे से मुक्त कर लिया है। इसके अलावा आईएनएस केसरी, भारतीय नौसेना का जहाज जो 14,000 किलोमीटर उनचास दिन में जिसने तय किया मिशन सागर के अंतर्गत, मिशन सागर जो था इसका फुल फॉर्म था security and growth for all in the region. तो भारत के जो भी पड़ोसी समुद्री देश हैं उनको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा इंडियन नेवी द्वारा शुरू किया गया मिशन सागर इसलिए था ताकि उन देशों की मदद की जा सके जो कि समुद्री, भारत के समुद्री देश के पड़ोसी हैं, यानी कि भारत के समुद्र क्षेत्र के पड़ोसी हैं। ऐसे में मालदीव की जो मदद की गई थी वो मिशन सागर के अंतर्गत की गई थी। मिशन सागर भारतीय नौसेना द्वारा चलाया गया था पड़ोसी देशों की मदद करने के लिए ड्यूरिंग the pandemic. इसको 10 मई 2020 को शुरू किया गया था, उनचास दिन चला था और 28 जून 2020 को आईएनएस केसरी हमारा वापस भारत आ गया था। मालदीव की बात करें तो ये है आपका भारत, यहां पर नीचे आपको लक्षद्वीप मिलेगा। थोड़ा सा अगर आप नीचे साइड पे आएंगे तो यहां पर आपको मालदीव दिखाई देगा। मालदीव द्वीप समूह आधिकारिक तौर पर मालदीव गणराज्य हिंद महासागर में एक स्थित द्वीपीय देश है जो मिनिकाय आइलैंड और चागोस आर्किपेलागो के बीच में 26 प्रवाल द्वीपों की एक श्रृंखला में बना हुआ है। एरिया बहुत ही कम है, दो सौ सत्तानवे दशमलव आठ किलोमीटर वर्ग किलोमीटर। राजधानी माले, मुद्रा चलती है रुपया, महाद्वीप तो एशिया में ही आएगा और राष्ट्रपति वर्तमान समय में है इब्राहिम मोहम्मद सोले। तो भारत और मालदीव के बीच में आकस्मिक चिकित्सा को लेकर हुआ समझौता। अगली जानकारी, ये खुशखबरी भी है और ये जो लोग सोच रहे हैं कि सर कोरोना में अब क्या होने वाला है, तो उसका थोड़ा सा जवाब भी आपको यहां पर मिल जाता है। हाल ही में national centre for disease control ने नई दिल्ली में कोविड 19 के दौरान सीरो सर्वे करवाया। सीरो सर्वे क्या होता है? ये एक ब्लड टेस्ट होता है जिसमें मनुष्य के शरीर में मौजूद एंटीबॉडीज का मापन किया जाता है, यानी एंटीबॉडीज का पता लगाया जाता है। एंटीबॉडीज को हिंदी में कहते हैं प्रतिरक्षी, यानी कि आपके शरीर में अगर किसी चीज का एंटीबॉडी है, जैसे मान लीजिए कोरोना के खिलाफ आपके शरीर में एंटीबॉडी डेवलप हो जाए, तो आप चाहे जितना भी कोरोना के संक्रमण में आए आपको नुकसान नहीं होगा। इसमें दिल्ली के 11 जिलों को शामिल किया गया था और इक्कीस हजार तीन सौ सत्तासी लोगों के नमूने एकत्र किए गए। ये सभी नमूने दो समूह में बांटे गए थे, एक 18 वर्ष की आयु तक वाले और एक 18 वर्ष से ऊपर वाले। इसमें पाया गया कि सर्वेक्षण में शामिल तेईस दशमलव अड़तालीस प्रतिशत लोगों के शरीर ने कोरोना वायरस के खिलाफ एंटीबॉडी विकसित कर ली है, जो ये दर्शाता है कि वह नोवल कोरोना वायरस यानी कि सार्स कोव टू के संपर्क में आए, उनको कोई परेशानी नहीं हुई, उनके शरीर ने बाकायदा इस वायरस को हरा दिया है, यानी बिना वैक्सीन के भी इस वायरस को हराया जा सकता है, ये इस बात का सबूत है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जैसे जैसे जिनके शरीर में क्षमताएं हैं, जैसे जैसे वो प्रतिरक्षा तंत्र विकसित करते चले जाएंगे, एंटीबॉडीज डेवलप करते चले जाएंगे, एक समय ऐसा आएगा जब कोरोना वायरस तेजी से कम होना शुरू हो जाएगा। तो औसतन पूरी दिल्ली में आईजी जी एंटीबॉडी की मौजूदगी में लगभग तेईस दशमलव अड़तालीस प्रतिशत आबादी में पाई गई। इस अध्ययन के अनुसार कई संक्रमित लोगों में संक्रमण के लक्षण नहीं थे। इससे पता चलता है कि राष्ट्रीय राजधानी के 11 जिलों में से आठ में से 20 प्रतिशत आबादी, अधिक आबादी के शरीर में कोविड 19 से लड़ने की एंटीबॉडी डेवलप हो गई है, यानी कि वो जब उसके संपर्क में आए तो उनके शरीर में प्रतिरक्षा तंत्र विकसित हो गया। इसका आगे का संकेत यह है कि कोरोना वायरस का जो भविष्य है, अगर ये बात सच है और ये डेटा सच है और ये सारी की सारी जानकारी एकदम सही है, वैसे सही होनी चाहिए क्योंकि national centre for disease control ने इसे दिया है, तो अगर ये सभी बातें एकदम सही है तो एक ऐसा दिन आएगा जब कोरोना वायरस के संक्रमण के मामले तेजी से कम होना शुरू हो जाएंगे। वैसे सीरो सर्वेक्षण का मतलब होता है विशिष्ट एंटीबॉडी की पहचान करना। लोगों के ब्लड सीरम की जांच की जाती है और किसी आबादी या समुदाय में ऐसे लोगों की पहचान की जाती है जिनमें किसी संक्रामक के खिलाफ एंटीबॉडी विकसित हो गई है। अब यहां पर एक बड़ी बात यह है कि ये लोग जो कोरोना वायरस में एंटीबॉडी जिनके शरीर में डेवलप हो गई उनका प्लाज्मा भी लिया जा सकता है और इसके जरिए एक अच्छी खबर हमारे पास है कि हमें ज्यादा डरने की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी सावधानी तो रखनी ही चाहिए। तो दिल्ली में हुआ था सीरो सर्वे। अब बात करते हैं India idea summit. India idea summit को 22 जुलाई 2020 को इंडिया आइडिया समिट को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने संबोधित किया और उन्होंने बताया कि किस तरीके से कोरोना वायरस से बचना है, किस तरीके से यहां पर भारत ने प्रयास किए और किस तरीके से भारत ने यहां पर डेवलपमेंट किया है। तो प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि भारत में निवेश करने के पर्याप्त विकल्प है और इस कोरोना वायरस के दौरान भी हमने 20 लाख करोड़ रुपए का निवेश प्राप्त किया है। ऐसे में भारत का हेल्थ सेक्टर कई अमेरिकी कंपनियों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है और भारत आपको हमारे किसानों के हार्डवर्क में निवेश करने हेतु आमंत्रित करता है, यानी कि एग्रीकल्चर सेक्टर में भी प्रधानमंत्री जी ने निवेश करने की बात की है। इस समिट का आयोजन यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल ने किया है। इस साल यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल के गठन के 45 वर्ष पूरे होने जा रहे हैं और इस पूरे कार्यक्रम का जो थीम रहा वो रहा बेहतर भविष्य का निर्माण। तो यहां पर आत्मनिर्भर भारत योजना की भी बात प्रधानमंत्री जी ने की थी। ये आपका South Carolina department of commerce द्वारा शुरू किया गया था और 2020 इंडिया आइडिया समिट में भारत विश्व को ये बताता है, भारत अमेरिका को जैसे देशों को ये बताता है कि भारत की आगे की प्लानिंग क्या है और किस तरीके से वो अपनी आर्थिक और राजनीतिक नीतियों को ले जाने वाले हैं। एक बड़ी खबर भी है यहां पर इंपॉर्टेंट, आप सभी को याद होगा, नहीं याद है तो मैं बता देता हूं। नासा परसेवरेंस नाम से परसेवरेंस नाम से एक मंगल मिशन लॉन्च करने वाला है 30 जुलाई को।
तियानवेन लॉन्च होने की कोई डेट निर्धारित नहीं की गई थी, लेकिन अचानक से चीन ने अपना पहला महत्वाकांक्षी मार्स रोवर मिशन तियानवेन एक लॉन्च कर दिया 23 जुलाई 2020 को। ये हैनान द्वीप वेनचांग सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से लॉन्ग मार्च फाइव रॉकेट द्वारा लॉन्च किया गया है। चाइना का सबसे ताकतवर रॉकेट है लॉन्ग मार्च फाइव। और ऐसा नहीं है कि चीन ने इससे पहले मंगल के लिए खोज नहीं की है, इससे पहले भी चीन ने अपना सबसे पहला मंगल मिशन 2011 में हिंगहू वन नाम से लॉन्च किया था, लेकिन उसे इसमें सफलता हासिल नहीं हुई। आज की डेट में अगर आप देखें तो सभी देश मंगल की ओर मिशन लॉन्च कर रहे हैं, और जैसा कि मैंने आपको दो दिन पहले भी बताया था कि मंगल की ओर मिशन लॉन्च करने का मतलब यह है कि धर, अब धरती के बाद जो अगला ठिकाना मानव का होने वाला है वो शायद मंगल होगा, और सभी वैज्ञानिक इसी खोज में लगे हुए हैं कि किसी तरीके से मंगल में जीवन की संभावनाएं तलाशी जा सके। जो देश पहले मंगल पे पहुंचेगा, जितनी ज्यादा जमीन वहां पे कब्जा लेगा, एक तरह से वहां पर भी वही सिस्टम होने वाला है, वही चीजें लागू होने वाली जो पृथ्वी पर है कि जिसके पास जितनी ज्यादा जमीन वो उतना ज्यादा ताकतवर। फिलहाल तियानवेन की बात करते हैं तो तियानवेन वन एक मंगल का ऑर्बिटर, एक लैंडर और एक रोवर मिशन है, जैसा कि अभी हमने हाल ही में चंद्रयान भेजा था जिसमें ऑर्बिटर था, लैंडर था और रोवर था। ऑर्बिटर मंगल की कक्षा के चारों ओर चक्कर लगाएगा, लैंडर रोवर को लैंड कराएगा मंगल की सतह पर और रोवर मंगल की सतह पर चहलकदमी करेगा। और ऐसा आज तक कभी भी किसी देश ने नहीं किया और एक साथ तीनों चीजें मंगल पर भेजने वाला चाइना पहला देश बन गया है। तियानवेन का नाम क्यू यान की एक कविता से लिया गया है और इसका मतलब होता है क्वेश्चन टू हेवन, यानी कि स्वर्ग से सवाल पूछना। अंतरिक्ष यान मंगल पहुंचने पर लगभग सात महीने का समय लेगा और यह फरवरी 2021 में पहुंचेगा, जब यूएई का अभी हाल ही में लॉन्च किया गया होप पहुंचेगा और नासा का परसेवरेंस भी पहुंचेगा। और यह तब देखना दिलचस्प होगा कि किसका मिशन पूरी तरीके से सफल रहा और किसको असफलता हाथ लगी। फिलहाल ये लैंडिंग का प्रयास करने से पहले दो से तीन महीने तक लाल मंगल की परिक्रमा करता रहेगा। तो तियानवेन वन ये चाइना का मंगल मिशन है जो चाइना ने जल्द लॉन्च किया है ताकि वो नासा से आगे निकल सके और अंतरिक्ष स्टेशन, अंतरिक्ष क्षेत्र में अपना दबदबा बना सके। और जैसा कि आपको पता है कि 2022 तक चाइना अपना खुद का अंतरिक्ष स्टेशन भी डेवलप कर लेगा। तस्वीर देख रहे हैं, ये है ग्रेटा थनबर्ग, स्वीडिश पर्यावरण कार्यकर्ता, पंद्रह वर्षीय किशोरी है। स्वीडन की सत्रह वर्षीय जलवायु परिवर्तन के लिए आवाज उठाने वाली ग्रेटा थनबर्ग को अभी हाल ही में मानवता के लिए इनॉग्रल, इनॉग्रल यानी कि पहला गुलबेनकियन प्राइज के लिए चुना गया है। उन्हें इस पुरस्कार की राशि के स्वरूप एक मिलियन यूरो की पुरस्कार राशि प्रदान की जाएगी। उन्हें जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए युवा पीढ़ियों को जुटाने के उनके प्रयासों के लिए सम्मानित किया गया है। मानवता के लिए दिया जाने वाला गुलबेंकियन पुरस्कार व्यक्तिगत, समूह और दुनिया भर के संगठनों को जलवायु परिवर्तन के अनुकूल होने के लिए अपनी नवीनता और नवाचार प्रभावी प्रयासों के लिए दिया जाता है।
ग्रेटा थनबर्ग की बात करें तो वो अचानक से काफी फेमस हो गई, जहां वो एक तरफ नेता बनी है, वहीं दूसरी तरफ बहुत से लोग उनकी आलोचना भी करते हैं कि खामखा उनको इतना वो टैलेंटेड नहीं है, इतना उन्होंने कोई बलिदान नहीं किया है। मतलब बहुत सारी ऐसी आलोचना आपको उनके सुनने बारे, उनके बारे में सुनने को मिलेगी। और कुछ लोग उनके प्रभाव को ग्रेटा प्रभाव की भी संज्ञा देने लगे हैं। ग्रेटा को कई सारे पुरस्कार और सम्मान प्राप्त हुए हैं, जिनमें से है स्कॉटलैंड का शाही भौगोलिक सोसाइटी की मानद सदस्यता, टाइम पत्रिका द्वारा 100 सर्वाधिक प्रभावी लोगों की सूची में उनका नाम, और वर्ष का सबसे युवा टाइम व्यक्ति भी घोषित करना, Time person of the year उन्हें घोषित किया गया था 2019 में। सन 2019 में फोर्ब्स पत्रिका द्वारा उन्हें विश्व की 100 सर्वाधिक प्रभावशाली स्त्रियों में उनका नाम शामिल किया गया था। और 2019 और 2020 में लगातार दो बार नोबेल पुरस्कार के लिए उन्हें नामित किया गया, लेकिन मिला नहीं। अभी हाल ही में घोंघा नाम की एक नई प्रजाति खोजी गई थी, उसका नाम भी ग्रेटा के नाम पर रखा गया है। और इसी प्रकार ग्रेटा को सन 2019 का सम्यक जीविका पुरस्कार यानी कि राइट लिवलीहुड पुरस्कार भी दिया गया है। और 23 जुलाई 2020 को उन्हें गुलबेंकियन पुरस्कार भी प्राप्त हो गया है, उनके लिए नामित हो गया है। इसके अलावा उन्हें अंतरराष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था, देवेना मालूम के साथ अंतरराष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार भी उन्हें प्रदान किया गया है। तो ये ग्रेटा थनबर्ग के पुरस्कार हैं। ये स्वीडन की रहने वाली हैं और इन्होंने एक तख्ती ले ली थी, उसके ऊपर लिख दिया था कि जब तक पर्यावरण में सुधार नहीं होगा तब तक स्कूल बंदी। और ये स्वीडन की संसद के सामने खड़ी हो गई और काफी दिनों तक वो खड़ी रही और काफी दिनों तक उनका जो प्रभाव है धीरे धीरे लोग उसको जोड़ने लगे और एक मुहिम सी उन्होंने पर्यावरण के लिए चला दी। अगली जानकारी है एनएमडीसी यानी कि राष्ट्रीय खनिज विकास निगम, national mineral development corporation. Sumit Dev देश की लौह अयस्क खनन कंपनी के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। सुमित देव एनएमडीसी में निदेशक के रूप में सेवारत हैं और वह एन बैजेंद्र कुमार का स्थान लेने वाले हैं, जो अगले महीने, जो इसी महीने सेवानिवृत्त हो रहे हैं। नियुक्ति के बाद सुमित देव का कार्यकाल 2023 तक रहेगा। एनएमडीसी की बात करें तो ये देश की खनिज विकास लिमिटेड कंपनी है, यानी कि देश में लौह अयस्क के खनिज से जुड़ा हुआ काम देखती है। इसका मुख्यालय हैदराबाद में है। इसका गठन 15 नवंबर उन्नीस सौ अट्ठावन में किया गया था और अब एन बैजेंद्र कुमार की जगह आएंगे सुमित देव। इसे राष्ट्रीय खनिज विकास निगम के रूप में भी जाना जाता था। एक भारतीय राज्य नियंत्रित खनिज उत्पादक है या इस्पात मंत्रालय के अधीन काम करती है। अगली जानकारी है एक और अच्छी खबर कि भारत ने सक्सेसफुली अभी हाल ही में ध्रुवास्त्र नाम का एक एंटी गाइडेड मिसाइल चेक कर लिया है, यानी उसकी टेस्टिंग कर ली है। ये एंटी गाइडेड मिसाइल नाग हेलिना का एक परिष्कृत रूप है। तो भारत ने स्वदेशी रूप से विकसित एक anti tank guided missile Dhruvastra का उड़ान परीक्षण सफलतापूर्वक कर लिया है। अब पलक झपकते ही किसी भी दुश्मन टैंक को उड़ाया जा सकेगा।
यह उड़ान परीक्षण उड़ीसा के चांदीपुर में एक एकीकृत परीक्षण रेंज से किया गया। ध्रुवास्त्र एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है, एटीजीएम यानी कि एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है, जिसे डीआरडीओ द्वारा विकसित किया गया है। यह नाग हेलिना हेलीकॉप्टर का एक संस्करण है। हेलिना जो है ये आपका नाग का एक संस्करण है। इसे हेलिना इसीलिए बोला जाता है, हेलीकॉप्टर प्लस नाग, इसीलिए इसे हेलिना कहा जाता है। और ये देश की उन्नत मिसाइलों में से एक है, जिन्हें रक्षा मंत्रालय ने integrated guided missile development programme यानी कि आईजीएमडीपी के तहत शुरू किया है। इसके, इसमें नाग के अलावा अग्नि, आकाश, पृथ्वी, त्रिशूल जैसी घातक मिसाइलें डेवलप की गई हैं। नाग मिसाइल का पहला टेस्ट नवंबर 1990 में किया गया था। तो नाग मिसाइल का ही परिष्करण है ध्रुवास्त्र, जो कि एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है। अब बारी है आज के हमारे वन लाइनर की। भारत ने किस देश के साथ इमरजेंसी मेडिकल सर्विसेज की स्थापना के लिए समझौता किया है? तो मालदीव। सुमित देव को किस संगठन के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? राष्ट्रीय खनिज विकास निगम लिमिटेड यानी कि एन एनएमडीसी। भारतीय सशस्त्र बलों ने उड़ीसा के आईटीआर में एकीकृत ट्रेनिंग रेंज में, टेस्टिंग रेंज में नाग मिसाइल का सफलतापूर्वक प्रशिक्षण किया है। उसका नाम क्या रखा गया है? उसका नाम ध्रुवास्त्र रखा गया है। काकरापार परमाणु बिजली संयंत्र के तीसरे रिएक्टर की क्षमता कितनी है? 700 मेगावाट। कहां पर स्थित है? गुजरात में स्थित है, सूरत के निकट। डीआरडीओ ने अभी हाल ही में भारत को, भारतीय सेना को शक्तिशाली ड्रोन भारत की आपूर्ति की। इंडिया आइडिया समिट सम्मेलन की थीम रही बेहतर भविष्य का निर्माण, और इंडिया आइडिया समिट का आयोजन किसने किया था? यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल ने। ग्रेटा थनबर्ग को मानवता के लिए इनॉग्रल गुलबेनकियन पुरस्कार दिया गया और चाइना ने अपना पहला महत्वाकांक्षी मंगल मिशन तियानवेन वन लॉन्च किया। अब बारी है आज के क्विज की। भारतीय सशस्त्र बल ने उड़ीसा के आईटीआर में Nag missile anti tank guided missile का सफलतापूर्वक प्रशिक्षण किया, उसका नाम है ध्रुवास्त्र। और इंडिया आइडिया समिट सम्मेलन की थीम क्या रही? Building a better future. Bharat ने किस देश के साथ इमरजेंसी मेडिकल सर्विसेज की स्थापना के लिए समझौता किया है? तो वह है मालदीव। सुमित देव ने किस संगठन के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो सुमित देव जी को नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन यानी कि राष्ट्रीय खनिज विकास संगठन द्वारा के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। काकरापार परमाणु बिजली संयंत्र के तीसरे रिएक्टर कैप थ्री की क्षमता 700 मेगावाट इलेक्ट्रिकल है और यह गुजरात में स्थित है। तो एक ऑप्शन सही रहेगा। किसने भारतीय सेना को शक्तिशाली स्वदेश निर्मित ड्रोन भारत आपूर्ति की है? तो ये डीआरडीओ ने इसकी आपूर्ति की है।
इंडिया आइडिया समिट का आयोजन किसने किया था? ये से किया था यूएस इंडिया बिज़नेस काउंसिल ने। को मानवता के लिए, किसको मानवता के लिए, मानवता के कल्याण के लिए इनॉग्रल गुलबेनकियन प्राइज से सम्मानित किया गया है तो वो है आपकी ग्रेटा थनबर्ग, स्वीडन की पर्यावरण कार्यकर्ता। और किसने अपना पहला महत्वाकांक्षी मार्स यानी मंगल रोवर मिशन लॉन्च किया है तियानवेन वन तो ये क्या है चाइना ने। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स और उम्मीद करते हैं ये करंट अफेयर्स आपको पसंद आए होंगे। आप काफी काफी समय से लाइक नहीं कर रहे हो तो भाई वीडियो को लाइक कर देना। आज के वीडियो में मैं चाहता हूं कि 2000 लाइक हो जाए, मैं वेट करूंगा पूरे दिन, देखते हैं कि 2000 लाइक होते हैं कि नहीं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही रखता हूं। Thank you so much, bye bye, ध्यान रखिएगा अपना।